सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। पहला प्रश्न आपसे पूछ रहे हैं, विश्व की सबसे बड़ी झील ये कौन सी है? कैस्पियन सागर। लेकिन अगर आपसे मान लो पूछते कि विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, तो फिर आपका आंसर क्या होता? सुपीरियर झील। अच्छा, सर्वाधिक लवणता वाली झील कौन सी है? वॉन झील है, ये आपको मिलेगी टर्की में। और सबसे गहरी झील है बेकाल झील, साइबेरिया में आपको मिलेगी। अच्छा, सबसे ऊंचाई पर स्थित नौगम्य झील, नौगम्य मतलब जहाँ पे आप बोटिंग कर सकते हैं, यह है टिटिकाका झील, पेरू और बोलीविया की सीमा पर यह स्थित है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण झीलें थी, इनको याद रखना। बताओ, कार्बन न्यूट्रल खेती के तरीकों को शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया केरल। केरल में आपको सबरीमाला मंदिर मिलेगा जहाँ पे मकर विलक्कु त्योहार लगता है। अच्छा बताओ, भारत ने ऊर्जा स्वतंत्रता का लक्ष्य कब का रखा है? 2047 का। और भारत ने कब तक शून्य शुद्ध कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है? 2070। पाक जलडमरू मध्य, यानी कि जो स्ट्रेट है भारत और श्रीलंका के बीच में पाक स्ट्रेट, उसमें तैरने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की और सबसे तेज तैराक कौन बन गई है? जिया रॉय। ये एक पैरा स्विमर है। बताओ, भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व स्थापित करने वाला पहला राज्य तमिलनाडु है। और ये कहाँ पे स्थापित किया गया? यहीं पाक की खाड़ी में। डुगोंग, इसे सी काउ कहते हैं, सी काउ। और हाँ गाइज, अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी आपके पास एक अच्छा मौका है। किस चीज का अच्छा मौका है? अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेने का। क्यों? क्योंकि 19 मई 2022 तक आपको इसके सभी कोर्सेज पे 10 नहीं 20% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। और मैंने आपको बताया अनअकैडमी पे जब भी कोई अच्छी स्कीम वगैरह आती है, कोई भी अगर फ्री कोर्सेज आते हैं या फ्री कोई चीज़ आती है या कोई डिस्काउंट वगैरह आएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो अभी अगर यहाँ से आप कोई परचेज करते हैं कोई कोर्स, तो आपको उस पर 20% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको करना क्या है, उसे बाय करने से पहले कोड यूज़ करना है अपना CRACK EXAM 10 का, तो आपको अभी 10 नहीं 20% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। और वैसे भी अभी कुछ समय बाद अनअकैडमी प्राइस को हाइक करने की बात कर रहा है, तो अगर आपने मन बना रखा है किसी अच्छे टीचर से पढ़ने का, तो ये अच्छा मौका है उस कोर्स को बाय करने का। जब आप किसी कोर्स को बाय करें तो वहां पे कोड आपसे मांगेगा, CRACK EXAM 10 आपको टाइप करना है, ये मत भूलना बस। और जम के और मन लगा के पढ़ाई करें, एक बार आपका सिलेक्शन हो जाए, बस ये कोर्सेज के सारे पैसे रिकवर हो जाएंगे, आपकी पहली सैलरी में ये सब पूरा हो जाएगा। बस इसी बात को ध्यान में रखते हुए पढ़ाई करें। तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसका कोड याद रखना CRACK EXAM 10 है। अभी हम बढ़ते हैं आगे। प्रिट्जकर पुरस्कार 2022 पाने वाले पहले अफ्रीकी बन गए, फ्रांसिस कैरे उनका नाम है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो प्रित्जकर पुरस्कार है किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये वास्तुकला आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है। इसे आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं। और ये पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे, ये प्रश्न पूछेंगे तो आंसर होगा बालकृष्ण दोषी। अच्छा, अभी मुझे बताओ आप बोल्ट्समैन पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन बने? दीपक धर। और न्यूमेरोलॉजी यानी कि अंक ज्योतिषी में पहली बार गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जेसी चौधरी ने। एशले बार्टी का संबंध किस खेल से है? टेनिस से है। ऑस्ट्रेलिया की टेनिस प्लेयर है, अभी संन्यास की घोषणा कर दी तो इनका नाम न्यूज़ में है। और अभी जो इस साल का 2022 का जो पहला ग्रैंड स्लैम हुआ था ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल एशले बार्टी ने जीता है। और इससे पहले 2021 में ये विंबलडन ओपन में भी वुमेन सिंगल जीत चुकी हैं और 2019 में फ्रेंच ओपन ये जीत चुकी हैं। तो मतलब साल में जो चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, इस तरह से आप देखोगे तीन ग्रैंड स्लैम में एक एक बार ये जीत चुकी हैं। बस एक ही रह गया था, कौन सा वाला? यूएस ओपन। तो ये भी ध्यान रख सकते हैं आप, पूछा जा सकता है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय। चलो बताओ विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाते हैं? तो 23 मार्च को। थीम क्या है? Early warning and early action. वैसे साइक्लोन मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? मृत्युंजय महापात्रा को कहते हैं। और बताओ इंडियन सुपर लीग 2022 जो कि इसका आठवां संस्करण था, ये किसने जीता? हैदराबाद फुटबॉल क्लब ने पहली बार जीता है। किसको हराया? केरला ब्लास्टर्स को। और आईक्यू एयर की विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 में सबसे प्रदूषित देश बताया गया बांग्लादेश को, और भारत इसमें पांचवें स्थान पर रहा। जबकि सबसे प्रदूषित राजधानियों में बात करोगे तो दिल्ली टॉप पर है, सेकंड पे ढाका है। और सबसे प्रदूषित शहरों में बात करोगे तो भिवाड़ी, हमारे राजस्थान के अलवर का जो भिवाड़ी है वो पहले स्थान पे है और दूसरे पे है उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद। बताओ सेशल्स की राजधानी क्या है? विक्टोरिया है। इसकी करेंसी होती है सेशल्स रुपी और प्रेसिडेंट हैं वेवल रामकलावन। अभी भारत और सेशल्स के बीच में एक एक्सरसाइज भी हुआ था, लिमित ये 2022 एक्सरसाइज, जो कि इसका नवा संस्करण था। कहाँ पे हुआ था? सेशल्स में ही हुआ था, मार्च के महीने में। विश्व जल दिवस कब मनाते हैं? तो 22 मार्च को। इस दिन बिहार दिवस भी होता है और इसकी थीम है भूजल अदृश्य को दृश्यमान बनाना, यानी कि ground water making the invisible visible. और 22 जब भी तारीख आती है हम लगातार तीनों महीने के 22 तारीखों के दिन याद करते हैं। 22 मार्च वर्ल्ड वाटर डे, फिर 22 अप्रैल अर्थ डे, फिर 22 मई बायोडाइवर्सिटी डे। तो इस तरह से आप चीज़ों को याद करते हो तो चीज़ें आपको याद भी रहती है। और अगर मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ और आपको चीज़ें याद हो रही है तो प्लीज़ वीडियोस को सपोर्ट ज़रूर करें, इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना है। चलिए बताइए विश्व पेंगोलिन दिवस कब मनाया गया? 19 फरवरी को। एक्चुअली में फरवरी के तीसरे शनिवार को मनाते हैं ये।
विश्व मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस ये 19 फरवरी को ही मनाते हैं। और ये 19 फरवरी को क्यों मनाते हैं? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, आपको याद होगा, 19 फरवरी 2015 को राजस्थान के श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ में मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना को शुरू किया था। इसीलिए उसकी टैगलाइन है स्वस्थ धरा खेत हरा। अच्छा, वैसे 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष के रूप में मनाया गया था। और वर्ल्ड सॉइल डे कब मनाते हैं? विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर को। चलो बताओ आप, किस मृदा को रेगुर कहते हैं? रेगुर मृदा, काली मिट्टी को। और ये किसकी खेती के लिए उपयोगी होती है? कपास की खेती के लिए। कहाँ मिलती है? दक्कन के पठार में। इसकी जो जल धारण की क्षमता होती है ना, वो बहुत ज़्यादा होती है। विश्व सामाजिक न्याय दिवस, वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे 20 फरवरी को। थीम क्या है? Achieving social justice through formal employment. और वैसे हमारे social justice and empowerment minister कौन है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। बताओ अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे 21 फरवरी को। थीम क्या है? बहुभाषी शिक्षा के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग, चुनौतियां और अवसर, यानी कि using technology for multilingual learning, challenging and opportunities. और अगर आपसे पूछे ना कि अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस कब मनाते हैं, इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज डे, तो 23 सितंबर को। चलो आप तो ये बताओ, भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं शामिल हैं? 22 हैं। और ज्ञानपीठ पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिया जाता है? 23 भाषाओं में। 22 तो ये अनुसूची वाली हो गई और एक अंग्रेजी हो गई, और इसमें एक और जोड़ दो संस्कृत भाषा, तो आपका आ, ये उत्तर हो जाएगा किस प्रश्न का कि साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं, तो 24 भाषाओं में। अच्छा मुझे तो ये बताओ, अभी छप्पनवा और सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? छप्पन मतलब 56 नंबर का ये मिला नीलमणि फूकन को, और 57 नंबर का मिला है दामोदर माउजो को। विश्व चिंतन दिवस, वर्ल्ड थिंकिंग डे 22 फरवरी को मनाया। थीम क्या है? हमारा विश्व हमारा समान भविष्य, our world our equal future. केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी को, सेंट्रल एक्साइज डे बोलेंगे इसे अंग्रेजी में। वर्ल्ड एनजीओ डे 27 फरवरी को, और नेशनल प्रोटीन डे ये भी 27 फरवरी को। इसकी थीम है फूड फ्यूचरिज्म। दुर्लभ रोग दिवस 28 फरवरी को मनाया, यानी कि रेयर डिजीज डे। थीम है अपने रंग साझा करें, शेयर your colours. राष्ट्रीय विज्ञान दिवस नेशनल साइंस डे 28 फरवरी को। और ये क्यों मनाया 28 फरवरी को? क्योंकि जो हमारे साइंटिस्ट थे सर सी वी रमन जी, उन्होंने 28 फरवरी 1928 को रमन इफेक्ट की खोज की थी, तो उसके लिए उन्हें वैसे फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार भी मिला था 1930 में।
और इसकी थीम क्या है इस बार? सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। अब हम पिछले महीने के Current Affairs का रिवाइज कर लेते हैं। चलिए बताइए, अभी स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी थी? तो आंसर होगा मैगडेलेना एंडरसन। और स्वीडन की जो कैपिटल है वो स्टॉकहोम है, स्वीडिश क्रोना यहाँ की करेंसी है। और बताइए किसने दुनिया का पहला डार्ट मिशन लॉन्च किया था? डार्ट मतलब होता है double asteroid redirection test, NASA ने। फिर बताइए नाइटहुड ऑफ पार्ट गुल्फा सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन रहे? तो आंसर होगा सोहन रॉय। और सतत विकास लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड 2021-22 में कौन सा शहर टॉप पे रहा? शिमला। लास्ट में था धनबाद। और उनचालीसवें यानी कि फोर्टी नाइन्थ अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया? डेविड टेनेंट को, ये यूके के हैं। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला हेले स्क्वायर को, ये भी यूके से हैं। ये जो एमी अवार्ड है ये टीवी के क्षेत्र में दिया जाता है। जर्मनी के नए चांसलर कौन बन गए? ओलाफ स्कॉल्ज बन गए हैं। किन की जगह पे आए? एंजेला मर्केल की जगह पे आए। ये जर्मनी की कैपिटल बर्लिन है, करेंसी है यूरो और प्रेसिडेंट है फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर। बताइए दुनिया का सबसे व्यवस्थित बैंक कौन सा बना? जेपी मॉर्गन चेज। ये अमेरिकन मल्टीनेशनल इन्वेस्टमेंट बैंक है। और किस बैंक ने तेजस्विनी और हौसला योजनाओं को शुरू किया था? तो जम्मू कश्मीर बैंक ने। इसके एमडी सीईओ बने थे बलदेव प्रकाश। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा श्रीनगर में। रेल मंत्री ने थीम आधारित टूरिस्ट सर्किट ट्रेनों के रूप में किस ट्रेन को शुरू किया? भारत गौरव। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं। अच्छा बताओ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय नौसेना को कौन सी उन्नत इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, अच्छा बताओ नवंबर 2021 में सागर शक्ति अभ्यास ये कहाँ पे आयोजित किया गया था? कच्छ प्रायद्वीप में। अच्छा बताइए किस महिला लेखक को कलिंग रत्न पुरस्कार दिया गया? दिव्या दत्ता को। देश का दूसरा वर्ल्ड क्लास Railway स्टेशन बनेगा, ये राजस्थान में बनेगा, राजस्थान का गांधीनगर Railway स्टेशन, ये आपको जयपुर में मिलेगा। और ये दूसरा है तो पहला कौन सा बना? मध्य प्रदेश का हबीबगंज Railway स्टेशन। वैसे इसका नाम बदल गया, अभी इसको रानी कमलापति Railway स्टेशन बोलते हैं। और अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस यानी कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे कब मनाया? 12 दिसंबर। थीम क्या है? Leave no one behind when it comes to health. House of Lords में 21वीं सेंचुरी आइकन अवार्ड जीता अमित गोयनका ने। किस भारतीय गणितज्ञ को स्प्रियन फॉयस अवार्ड मिला? निखिल श्रीवास्तव को। और भाषा संगम किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया जाने वाला एक नया एप्लीकेशन है? शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है। व्हाइट हाउस कार्यालय के प्रमुख के रूप में किसे पदोन्नत किया गया? गौतम राघवन को।
रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा पत्रकारों को बंधक बनाने वाला देश कौन है? तो चाइना है। अच्छा, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर आपको याद आएगा, ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स भी जारी करता है। आप बताइए अभी इसकी जो लेटेस्ट ये डेटा आया था, इंडेक्स आया था, इसमें भारत कौन से स्थान पर है और टॉप पे कौन सा देश है? ये आपका होमवर्क प्रश्न समझिए। अगला है 2021 में लोकतंत्र के शिखर सम्मेलन की मेजबानी ये किसने की थी? अमेरिका ने। और 2021 तक दुनिया की सबसे मूल्यवान एड टेक कंपनी बन गई कौन सी? बायजूस। अब कल के Current Affairs को हम लोग रिवाइज करेंगे। तो आपसे पूछा गया था पहले कि फ्रांस की दूसरी महिला प्रधानमंत्री अभी कौन बनी है, तो आंसर होगा एलिजाबेथ बॉर्न। जीन कॉस्टेक्स का स्थान लेंगी ये, और वहाँ के प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन। करेंसी यूरो है, कैपिटल पेरिस है, और पेरिस में आपको यूनेस्को का हेडक्वार्टर मिलेगा, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का हेडक्वार्टर मिल जाएगा, और 2024 में जो समर ओलंपिक होंगे वो यहीं पे होंगे। चलो बताओ, विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस, world telecommunication and information society day, ये 17 मई को मनाया। थीम है digital technologies for older persons and healthy ageing. दुनिया का सबसे लंबा सस्पेंशन पुल कहाँ पे खुला? तो आंसर होगा चेक गणराज्य, चेक रिपब्लिक में, जिसकी कैपिटल होती है पराग, जिसका नाम है स्काई ब्रिज 721, 721 मीटर इसकी लंबाई है। अभी आप बताइए दुनिया का सबसे लंबा कांच का पुल ये कहाँ पे पर्यटकों के लिए खोल दिया गया? तो आंसर होगा वियतनाम में। अच्छा, इसकी लंबाई कितनी है ये बता दो आप तो। और अगला है डॉक्टरों के लिए पेशेवर क्षतिपूर्ति बीमा यानी कि प्रोफेशनल इंडेमनिटी इंश्योरेंस को किसने शुरू किया? आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने। सोमालिया के नए राष्ट्रपति बन गए हसन शेख मोहम्मद, कैपिटल मोगादिशु है और करेंसी है सोमाली शिलिंग, प्रधानमंत्री है मोहम्मद हुसैन रोबल। किस भारतीय मूल की महिला को पहली बार बैंक ऑफ इंग्लैंड के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया? डॉक्टर स्वाति ढींगरा। विश्व उच्च रक्तचाप दिवस वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे कब मनाया गया? 17 मई को। और उच्च रक्तचाप को साइलेंट किलर के नाम से भी जाना जाता है। अच्छा, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने किसे अपना अध्यक्ष नियुक्त किया? तो आंसर होगा एस एस मुंदड़ा को। ग्रीनको ग्रुप किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा अक्षय ऊर्जा भंडारण संयंत्र स्थापित कर रहा है? आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश के कुरनूल में, जिसकी कैपेसिटी है 5230 मेगावाट। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी अभी जमैका की यात्रा पर थे और बताइए अभी किसके नाम पर एक सड़क का उद्घाटन वहाँ पे उन्होंने किया? बी आर अंबेडकर जी की। और नाम क्या है उसका? सड़क का, स्ट्रीट का नाम है अंबेडकर एवेन्यू। राष्ट्रीय डेंगू दिवस मनाया हमने 16 मई को। 16 मई को सिक्किम का स्थापना दिवस भी होता है और इंटरनेशनल लाइट डे भी मनाया जाता है। जो डेंगू है ना, मादा एडीज इजिप्टीज मच्छर के काटने से होता है और मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। उसमें जो ये तो वेक्टर होता है यानी कि वाहक होता है, प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ इसका मुख्य कारण होता है मलेरिया का। मलेरिया ख़त्म करने का हमारा लक्ष्य कब का है? 2030 का है।
तो गाइज़ ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.